Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Competitive examination के लिए, चाहे किसी भी प्रकार का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हो, उसके लिए यहाँ पर हम TRIGONOMETRY आज कुछ प्रैक्टिस लेकर के क्वेश्चन आपके लिए आए हैं। तो और ये सारे के सारे जो क्वेश्चन हैं PYQs हैं, यानी कि पिछले एग्जाम्स में पूछे जा चुके ये सारे के सारे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर हम करेंगे क्या, यहाँ पर सीधे सीधे मैं आपको क्वेश्चंस बताऊंगा और कुछ ट्रिक्स एंड कंसेप्ट्स लेकर के चलूँगा, कुछ आपको ट्रिक्स भी बताऊंगा, कुछ कंसेप्ट भी बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको ट्रिक जो है, ट्रिक या शॉर्टकट के लीजिए जो लेकर के आपके सामने आ रहा हूँ, मैं ये बता रहा हूँ कि अगर आपके पास कोई ट्रायंगल एबीसी है, ओके, तो ये शॉर्टकट जो होते हैं ये एग्जाम में आपका समय बहुत बचाते हैं। तो अगर आपके पास कोई ट्रायंगल एबीसी है तो आप एक शॉर्टकट लिखिए यहाँ पे कि tan A plus tan B plus tan C, okay, shortcut बनाइए in triangle ABC, in triangle ABC. अब एबीसी अगर है ट्रायंगल तो कहने की बात नहीं कि तीनों एंगल का सम कितने डिग्री होगा, 180 डिग्री होगा। इसको कुछ किताबों में लिखा जाता है कि angle A plus angle B plus angle C equals to 180 degree, but ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। तो इसमें आप एक शॉर्टकट बनाइए कि A plus B plus C equal to 180 कह लो या A plus B plus C equal to आप पाई कह लो। तो क्या शॉर्टकट काम करता है? शॉर्टकट जो काम करता है वो है कि tan A plus tan B plus tan C, okay, तीनों एंगल का जो सम होता है उनके टेन का sum, that is equal to tan A into tan B into tan C. Yes, बहुत ही काम की चीज़ है, बहुत ही काम का फॉर्मूला है। ओके, तो यदि आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि tan twenty into, sorry, tan twenty plus tan fifty, okay, tan fifty plus tan कितना चलेगा, देखिए ये हो गया 70, और 70 को 180 बनाने के लिए कितना लगेगा, 110 लगेगा, और टेन वन हंड्रेड टेन, तो डायरेक्टली इसका आंसर कितना हो जाएगा, tan twenty into tan fifty into tan one hundred ten. इस तरीके से आप इसको मतलब सम फॉर्म को आप प्रोडक्ट फॉर्म में लिख सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये खासकर इंपॉर्टेंट कब हो जाएगा, इंटीग्रेशन जब आप करेंगे तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आपके पास में इंटीग्रेशन आ गया tan twenty into tan fifty into tan one hundred ten, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रिवर्स अप्रोच से यदि देखें इसको, आप इसको क्या लिख सकते हैं, that is equals to, okay <laughs> भाई यहाँ पर तो देखिए, यहाँ पर आप जो है, ये एंगल जो है 20 50 110 है, ओके, तो आप इसको लिख सकते हैं दैट इज इक्वल्स टू, और यहाँ पे डी एक्स लगाए तो है, तो ये सबके सब कांस्टेंट, तो आप इसको tan twenty D x plus tan fifty D x plus tan one hundred ten d x कर सकते हैं, क्योंकि मल्टीप्लाई की चीज़ किसमें आ जाएगी, वापस सम में आ जाने वाली है। ओके, सो क्या होता है formula, tan A into tan B into tan C हो जाएगा formula tan A plus B plus C का। चलिए तो एक क्वेश्चन हो जाए प्यारा सा, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, एग्जाम पे क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, A plus B plus C equals to pi है, A plus B plus C equals to pi है। तो आपको वैल्यू बतानी है कि tan zero degree plus tan one thirty five degree plus tan forty five degree. Okay, वैसे तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप चाहो तो डायरेक्टली वैल्यू पुट कर दो, ये होता है जीरो, ये होता है माइनस वन, ये होता है प्लस वन, तो आंसर कितना आ गया है जीरो। और यदि आप ऊपर वाले फॉर्मूले या ट्रिक का इस्तेमाल कर रहे हो तो क्या हो जाएगा, tan A into tan B into tan ten C, तो tan zero into tan one thirty five into tan forty five, answer कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ओके, तो ये हो गया आपका एक क्वेश्चन, नोट करिए इसको। इसमें मेनली मैंने किस पर फोकस किया है, इस ट्रिक पर फोकस किया है कि tan of A plus B plus C कहाँ लिखा है, ये लिखा है। ये ट्रिक पे मैंने मेनली फोकस किया कि tan of A plus B plus C equal to tan A plus tan B, tan A into tan B into tan C, मैंने इस ट्रिक पर फोकस किया है। चलिए इसके बाद अगली ट्रिक की ओर चलते हैं। नेक्स्ट ट्रिक देखिए क्या है। नेक्स्ट ट्रिक लिखिए, अगर आपके पास कोई ट्रायंगल ए बी सी है, ओके, ए बी सी, तो अगला शॉर्टकट बनाइए। अगला शॉर्टकट क्या है, अगर आपके पास कोई ट्रायंगल ए बी सी है तो शॉर्टकट काम करता है cot A into cot B, cot A into cot B plus cot B into cot of C plus cot of C into cot of A equals to कितना होता है, जीरो होता है, ये याद रखिए। Cot A into cot B plus cot of B into cot of C plus cot of C into cot of A equals to zero. इसको नोट कीजिए शॉर्टकट को, और इस पर बेस हम अगले क्वेश्चन लेकर के आपके लिए आ रहे हैं, उसको भी करिए। चलिए देखिए क्या आया है PYQs में क्वेश्चन क्या आया है प्रीवियस एग्जामिनेशन के रूप में। क्वेश्चन पूछा गया cot 75 multiply by cot 25 plus cot of 25 into cot of 80 degree plus cot of 75 into cot of 80 degree. ये देखिए तीन एंगल्स आपके पास, तो जो एंगल आपके पास दिए गए हैं, एक है ए, ये बी है और तीसरा ये सी मान लीजिए। तो सबसे पहले चेक करिए कि तीनों का सम क्या 180 डिग्री है, तो एक है 75, एक है 25 और दूसरा है 80। तो क्लियर दिख रहा है कि ये तीनों 180 का पेयर कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, 180 पेयर बना रहे हैं। अब मैंने आपको जो फॉर्मूला बताया था वो क्या था, cot A into cot B, cot B into cot C and cot C into cot A, तीनों का सम हमेशा कितना हुआ करता है। क्या लिखा है मैंने यहाँ पे, सम जीरो लिखा है, बिल्कुल यहाँ पे जो सम होगा, ओके, ज़ीरो नहीं होता, इसको वन कर लीजिए, ट्रिक गलत लिख दी थी मैंने, इज इक्वल्स टू वन। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, this is equals to one. तो cot seventy five into cot twenty five plus cot twenty five into cot है, cot of eighty plus cot of seventy five into cot of eighty की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, वन आएगी। ओके, तो इस ट्रिक को नोट कर लीजिए, cot A cot B plus cot B cot C plus cot C cot A की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। फिर से लिख देता हूँ, cot A cot B plus cot B cot C plus cot of C into cot of A equals to कितना होता है, वन। कंडीशन क्या होती है, ट्रायंगल एबीसी होना चाहिए, नोट करिए इसको। चलिए एक और क्वेश्चन जो एग्जाम में आया हुआ चुका है, नेक्स्ट PYQs की तरफ चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन जो आपके पास है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन क्या है देखिए, cos of one degree, cos one degree into cos of two degree into cos of three degree into cos of four degree up to up to up to up to cos of one hundred degree. Okay, इसकी वैल्यू क्या होगी, देखिए इन सब के बीच में कहीं ना कहीं कॉस नाइन्टी आएगा और कॉस नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो, तो इसलिए इसका आंसर कितना आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अ, अगला क्वेश्चन है tan pi by four plus theta, tan pi by four plus theta plus tan pi by four minus theta की वैल्यू आपको बतानी है कितनी होगी। ओके, चलिए तो इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, tan pi by four plus theta plus tan pi by four minus theta. देखिए कैसे सॉल्व होगा, टेन ए प्लस बी के फॉर्मूले से ये हो जाएगा tan pi by four plus tan theta upon one minus tan pi by four into tan theta, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे माइनस है तो ये हो जाएगा tan pi by four minus tan theta upon one plus tan pi by four into tan theta. अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, ये हो गया ऊपर वन प्लस टेन थीटा और नीचे वन माइनस टेन थीटा, ऊपर हो गया plus one minus tan theta और यहाँ one plus tan theta. LCM ले लीजिए तो ये स्क्वायर हो जाएगा वन प्लस टेन थीटा का whole square plus one minus tan theta का होल स्क्वायर, और इधर पे a plus b a minus b यानी one minus tan square theta, ठीक है, one minus tan square theta हो चुका है। अब देखिए हम क्या कर सकते हैं, इसको वन प्लस टेन थीटा का होल स्क्वायर कर दिए ऊपर कर देंगे तो one plus tan square theta plus two tan theta और plus one minus one plus tan square theta minus two tan theta. Okay, two tan theta से टू टेन थीटा कैंसिल हो गया, नीचे क्या है one minus tan square theta, ऊपर कितना बच गया one plus one two plus two Tan square theta upon one minus tan square theta. देखिए टू कॉमन ले लीजिए, one plus tan square theta upon one minus tan square theta. चलिए देखिए कॉस टू थीटा का फॉर्मूला आप सबको पता है, okay. Cos two theta is equal to होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो यहाँ से टू है, मैं इसको लिख सकता हूँ one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो ये हो गया टू और नीचे क्या बन चुका है कॉस टू थीटा, तो आंसर इसका आएगा टू सेक टू थीटा। तो करेक्ट आंसर जो बनेगा इस प्रॉब्लम का क्या बनेगा, this is equals to two sec of two theta. ध्यान रखिए। तो ये PYQ हमारा हो चुका है, डन। चलिए देखिए अगले कंसेप्ट की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको इस विशेष प्रकार के कलर से मैं आपको कंसेप्ट बताऊंगा। तो कंसेप्ट ये है कि आपके पास जो फॉर्मूला होता है one plus cos theta is equal to होता है two cos square theta by two, और one plus cos two theta is equal to होता है टू कॉस स्क्वायर थीटा। तो यदि यहाँ से आप बात करते हैं कॉस स्क्वायर थीटा की, तो कितना आएगा one plus cos two theta by two. और यदि यहाँ से आप कॉस थीटा निकालते हैं तो cos of theta equal to कितना निकलेगा, cos theta is equal to plus minus under root one plus cos two theta by two. अब देखिए यहाँ पे दो वैल्यू आ रही है। अब दो वैल्यू में आपको प्लस लेना है कि माइनस लेना है, ये किस पर डिपेंड करेगा, वो थीटा के क्वाड्रेंट पे डिपेंड करेगा कि थीटा किस क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट में है, सेकंड में है, थर्ड में है या फोर्थ में है। ये थीटा के क्वाड्रेंट पर आपको डिपेंड करेगा। चलिए एक इस पर क्वेश्चन देख लेते हैं कि ये कैसे क्वेश्चन पर सॉल्व होगा। जैसे आपको बोला गया है कि कॉस ऑफ थर्टी की वैल्यू क्या होगी, कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होगी, तो कॉस थर्टी किसमें होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होता है। तो कॉस थर्टी फर्स्ट क्वाड्रेंट में यदि है, ओके, तो कॉस थर्टी इक्वल टू कितना निकलेगा, देखिए कॉस थीटा अभी आपने देखा है कितना होता है, under root one plus cos two theta. तो प्लस और माइनस दो साइन होते हैं, one plus cos two theta यानी कि कॉस सिक्सटी अपॉन कितना हो जाएगा टू, बट यहाँ फर्स्ट क्वाड्रेंट की होने की वजह से प्लस ही साइन आएगा, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा one plus cos sixty degree by two. मतलब रूट के अंदर अगर कभी कोई ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आता है तो आपको क्वाड्रेंट का सहारा लेना है कि जो थीटा आपसे पूछा गया है वो थीटा भला किस क्वाड्रेंट पे लाई कर रहा है, ओके, उस थीटा को आपको मिलान कराना है कि वो किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, उसके हिसाब से आप इसका आंसर देंगे। डन, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला कंसेप्ट नोट कीजिए। अगला कंसेप्ट क्या है, अभी मैंने जो आपको कंसेप्ट पढ़ाया था कि tan A plus tan B plus tan C okay tan A plus tan B plus tan C equals to आपने देखा कितना होता है? Tan A into tan B into tan C इसकी वैलिडिटी वैलिडिटी क्या है? इसकी मैं आपसे बोल रहा हूँ कि वैलिडिटी क्या है मतलब ये कब तक वैलिड होगा, ये जो कंसेप्ट है ये कब कब वैलिड होगा। तो लिखिए इसकी नंबर वन पहली वैलिडिटी है कि a plus B plus C equal to कितना होना चाहिए, पहली चीज़ पाई के equal, a plus B plus C equal to कितना पाई। दूसरा a plus B plus C equals to, okay, इसका दूसरी जो वैलिडिटी है इसका a plus B plus C equal to होना चाहिए पाई का इंटीग्रल मल्टीपल, पाई का इंटीग्रल मल्टीपल, मतलब कि a plus B plus C equals to n pi होगा अगर, तो आपके पास ये जो फॉर्मूला है tan A plus tan B plus tan C equal to tan A into tan B into tan C, ये आपके पास में अप्लाई हो जाएगा। डन। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आप लिख लीजिए कि आपके पास वैल्यू पूछी गई है कि sine of ten degree plus sine of twenty degree plus sine of thirty degree plus up to up to up to up to करते हुए करते हुए करते हुए साइन ऑफ 360 की डिग्री की वैल्यू पूछी गई है। ओके, यहाँ पे कितना है sine of 360 degree, yes, ये वैल्यूज आपके सामने पूछी गई है। अब अभी एक चीज़ को महसूस कीजिए कि केवल आपके आसपास यहाँ पे क्या है, साइन जीरो नहीं है, क्योंकि जीरो से स्टार्ट होता तो 360 तक पूरा समझ में आ रहा है। ओके, अब देखिए इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है। इस क्वेश्चन को करने के कई तरीके हैं, बट मैं कहूँगा कि इसको ग्राफिकल मेथड से यदि आप करेंगे तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। ये देखिए मैं साइन एक्स का ग्राफ बना लेता हूँ, जीरो डिग्री से लेकर के कहाँ तक, 360 डिग्री तक का ग्राफ है। ये जीरो है और ये आपके पास में 360 है। अब एक तो स्टार्टिंग जीरो से है तो साइन जीरो कितना होता है, जीरो होता है, और साइन 360 कितना होता है, ये भी जीरो होता है। अब साइन टेन मैं कहता हूँ जो भी होता होगा, साइन टेन यदि के वन होता होगा तो साइन टेन पर के वन की वैल्यू पॉजिटिव होती है, और उतना ही आपके पास में साइन 350 जो आएगा वो यहाँ पे उतनी ही निगेटिव वैल्यू लेकर के आएगा। ओके, मतलब साइन टेन अगर प्लस के वन है तो यहाँ पर जो आपके पास में साइन 350 आपको मिलेगा वो कितना होगा, माइनस के वन। मतलब ऊपर से देखा जाए तो ये प्लस टेन है, ये प्लस ट्वेंटी पर वैल्यू, ये प्लस थर्टी पर वैल्यू, ओके, और इधर से ये माइनस टेन पर वैल्यू, ये माइनस ट्वेंटी पर वैल्यू, ये माइनस थर्टी पर वैल्यू, तो ये वैल्यूज़ क्या होंगी, एक दूसरे को कैंसिल कर दी जाएंगी। मतलब साइन 360 से ये तो कैंसिल हो गया, अगला साइन 350 से साइन टेन कैंसिल हो जाएगा। और वैसे भी आप देखना चाहें तो साइन 350 is equal to sine of 360 minus का कितना? Ten okay that is equal to sine 360 minus theta that is equal to minus sine ten okay तो ये देखिए, ये साइन टेन है और ये आपके पास में क्या है? माइनस साइन टेन है कैंसिल हो जाएँगे इस तरीके से पूरा कैंसिल हो जाएगा और आंसर इस चीज़ का कितना आएगा? ज़ीरो तो correct answer equals to zero so this is done चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन मैं आपके लिए लिख रहा हूँ। क्वेश्चन है log of tan one degree plus log of tan two degree plus up to up to up to up to log of tan eighty nine degree log of tan eighty nine degree इसकी वैल्यू आपसे पूछी गई कि क्या होगी। चलिए, ये क्या है? PYQ है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो आप जानते हैं कि जो लॉग की प्रॉपर्टी होती है, क्या होती है लॉग की property log of A plus log of B plus log of C जो हुआ करता है that is equal to log of A into B into C हो जाया करता है। तो यहाँ ये प्रॉपर्टी मैं लगा सकता हूँ इसमें, और ये प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी? ये हो जाएगी log of tan one degree into tan two degree into tan three degree up to up to up to करते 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 क्या? टेन एट्टी नाइन डिग्री ये लॉग की प्रॉपर्टी लग गई है। अब देखिए यहाँ से क्या होने वाला है। Log tan one degree okay और tan eighty nine tan theta is equal to होता है कॉट नाइन्टी माइनस थीटा ठीक है ना? तो टेन वन को आप देखिए टेन वन है इंटू टेन टू डिग्री है इंटू टेन थ्री डिग्री है, ठीक है। इंटू अप टू चलते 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 टेन एट्टी नाइन को आप क्या लिख सकते हैं? आप लिख सकते हैं tan of ninety minus one okay. इसके बाद पहले क्या आएगा आपके पास? टेन एट्टी एट आएगा, तो इसको लिख सकते हैं tan of ninety minus two, ठीक है। तो आप ये क्या हो जाएगा देखिए लॉग ये टेन वन है वन डिग्री और साथ में ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा cot one degree because tan ninety minus theta equal to cot theta. ये क्या बनेगी, ये बनेगी टेन टू डिग्री और यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा कॉट टू डिग्री, ठीक है ना। तो इस तरीके से चलते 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 ये सारे के सारे टर्म क्या हो जाएँगे, कैंसिल, बट बीच में एक टर्म होगा जिसकी पेयरिंग नहीं होगी, वो है टेन फोर्टी फाइव। तो टेन फोर्टी फाइव की कोई पेयरिंग नहीं बनेगी, तो आपके पास फाइनली आंसर में कितना आ जाएगा, आपके पास में आ जाएगा लॉग टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव कितना होता है, वन होता है, तो लॉग ऑफ ब्रैकेट में वन आ जाएगा और लॉग वन कितना होता है, जीरो। तो इस तरीके से इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। तो नोट कर लीजिए, बहुत ही उम्दा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये। लॉग वन की वैल्यू हो गई है जीरो। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगला PYQ देखते हैं क्या है।
क्वेश्चन नोट करिए, if tan A equals to आपके पास में कितना है, थ्री बाई टू है, tan A equals to three by two, then one minus cos A, ये कॉस है, one minus cos A upon one, sorry one plus cos A upon one minus cos A की वैल्यू क्या होगी। चलिए देखिए वन प्लस कॉस ए कितना होता है, two cos square A by two, और वन माइनस कॉस ए कितना होता है, two sine square A by two. Two से टू कैंसिल कर दीजिए, cos square A by two upon sine square A by two that is equal to हो जाएगा cot square A by two. Okay, तो यहाँ पर आपके पास में टेन ए बाई टू दिया था, सॉरी मैंने टेन ए लिख दिया गलती से, ये टेन ए बाई टू दिया था थ्री बाई टू, तो आपके पास कॉट है, तो कॉट कितना होता है वन अपॉन टेन, मतलब इसको कॉट यदि बदलना है tan A by two three by two है, तो कॉट ए बाई टू कितना हो जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा। तो ये हो जाएगा टू बाई थ्री का whole square, correct answer equal to कितना, फोर बाई थ्री। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नोट करिए क्या है। अगला क्वेश्चन है one plus cos two x plus cos four x plus cos six x की वैल्यू क्या होगी। चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। अभी तक जो क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं उनमें ऑप्शंस का उतना यूटिलाइजेशन नहीं था, बट ये जो क्वेश्चन है इसमें ऑप्शन का महत्व है, इसलिए मैं इनके आंसर लिख देता हूँ। देखिए पहला आंसर दिया है टू कॉस एक्स, दूसरा ऑप्शन दिया है four cos x into cos two x into cos three x, फिर ऑप्शन दिया गया है four sine x into sine two x into sine three x, and last option आपका नन ऑफ these है। कैसे करेंगे इस सवाल को देखिए, आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए क्योंकि सारे ऑप्शन कॉस के टर्म में हैं, सबसे पहले x की कोई वैल्यू दे दीजिए x इक्वल टू जीरो। तो अगर आप x इक्वल टू जीरो डालते हैं तो देखिए इसका आंसर कितना आ जाएगा, x इक्वल टू अगर आप जीरो पुट करते हैं तो ये जो स्ट्रक्चर बनेगी ये बनेगी one plus one plus one plus one that is equal to four. अब ऑप्शन में देखिए कि आपको फोर आंसर कौन दे रहा है, तो ये नहीं दे रहा है, four cos zero cos zero cos zero ये आपको दे रहा है इक्वल टू कितना, फोर दे रहा है, मतलब ये ऑप्शन में हो सकता है। फोर ये भी हो जाएगा साइन जीरो, ये भी हो जाएगा साइन जीरो, ये भी हो जाएगा साइन जीरो, तो ये कितना दे रहा है जीरो, तो ये भी नहीं हो सकता है, और नन ऑफ these भी नहीं हो सकता। तो आंसर कितना हो जाएगा four cos x cos two x cos three x, क्योंकि जैसे आप x equal to zero put करते हैं तो जो ऑप्शन फोर है वो क्या ले लेता है, four cos zero cos three into zero यानी कॉस जीरो, और कॉस फोर इंटू जीरो यानी कि कॉस जीरो, यानी कि आंसर कितना दे देगा आपको, फोर दे देगा। तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो गया, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए इतना बड़ा क्वेश्चन दिख रहा था बट थोड़ी सी आपने जागरूकता दिखाई यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन बड़े आसानी से सॉल्व हो चुका है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
चलिए अगला क्वेश्चन नोट कीजिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है if x equal to, if x equal to sec theta plus tan theta है, x equal to sec theta plus tan theta है, then x plus one by x क्या होगा, x plus one by x. देखिए तो आप जानते हैं कैसे सॉल्व करेंगे इसको। सबसे पहले x तो दिया गया है, अगर x दिया गया होता है तो वन अपॉन एक्स क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है सेक थीटा माइनस का टेन थीटा, ये आपको पता होगा। Okay, x equal to sec theta plus tan theta होता है तो one upon x equal to कितना होता है, sec theta minus tan theta. ये क्यों होता है ये देख लीजिए यहाँ पे। अगर x इक्वल टू है, अगर x इक्वल टू है sec theta plus tan theta, तो x equal to sec theta plus tan theta जो होता है वो होता है one upon sec theta minus tan theta के। इस तरीके से अगर आप sec theta minus tan theta को इक्वल ऊपर करोगे तो ये कितना आ जाएगा, वन अपॉन एक्स। अब आपसे पूछा गया है x plus one upon x की वैल्यू क्या होगी, तो x plus one upon x की वैल्यू के लिए आपके पास x क्या है, x है आपके पास में sec theta plus tan theta, और वन अपॉन एक्स कितना है आपके पास में, वन अपॉन एक्स है आपके पास में sec theta minus tan theta. दोनों को ऐड कर दिया आपने तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, टू सेक थीटा आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो करेक्ट आंसर इक्वल टू कितना हो गया, टू सेक थीटा। डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है tan square A upon one plus tan square A की वैल्यू क्या होगी। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। टेन स्क्वायर ए को आप टेन स्क्वायर ए ही लिख दीजिए और one plus tan square A कितना होता है, सेक स्क्वायर ए। अब इसको सिंप्लीफाई करने की दिशा में कदम बढ़ाइए। टेन स्क्वायर ए कितना होता है, tan square A equal to होता है sine square A upon cos square A, और सेक स्क्वायर ए कितना होता है, one upon cos square A. तो ये कैंसिल हो जाएगा कॉस से, आंसर इसका कितना आ जाएगा, ओनली साइन स्क्वायर ए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा साइन स्क्वायर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि cosec A plus cot of A is equals to आपको पूछा गया है eleven upon two. Okay, equation number one है। तो आपसे पूछी गई है कि टेन ए की वैल्यू क्या होगी। तो आपसे पूछी गई है टेन ए की वैल्यू क्या होगी। आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए तो क्या रूल लगेगा आपके पास में, आपके पास में रूल लगेगा कि cosec A plus cot of A की वैल्यू कितनी है, इलेवन अपॉन टू। तो इसका उल्टा cosec A minus cot A, A minus का कॉट ऑफ ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one upon cosec A plus cot A, यानी कि टू बाई इलेवन हो जाएगी इसकी वैल्यू। ओके, क्यों होती है, क्योंकि लिख देता हूँ cosec A minus cot of A जो हुआ करता है that is equal to one upon Cosec A plus cot A होता है। ठीक है, अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लो। कैसे सिंप्लीफाई करोगे? इसको सब्ट्रैक्ट कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दो, घटा दो, तो ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ये कैंसिल, सॉरी ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल नहीं होगा। तो ये आपके पास में कितना आ जाएगा, ये कैंसिल हो गया, ये बन गया आपके पास में two cot A equal to eleven upon two minus two upon eleven, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा, देखो भाई साहब, ये आ जाएगा ट्वेंटी टू और यहाँ से eleven one twenty one minus का four equal to two cot A. Okay, so cot A equal to सत्रह चार इक्कीस यानी एक सौ सत्रह बटे यहाँ पे कितना हो गया twenty two into two forty four हो गया। हमको किसकी वैल्यू चाहिए, टेन ए की, तो टेन ए इसको रे, रे से रिवर्स कर दो, रेसिप्रोकल कर दो, तो आंसर कितना हो गया forty four upon one hundred seventeen is the correct answer. ये हो गया, डन। चलिए अगले कंसेप्ट की ओर चलते हैं। तो पहले मैं कंसेप्ट कवर करूंगा। देखिए कंसेप्ट ये है, कंसेप्ट लिख लीजिए, minimum and maximum value of x plus one by x. अगर आपके पास में कोई भी स्ट्रक्चर इस तरीके की है x plus one by x, तो याद रख लीजिए कि x plus one by x होता है हमेशा जो होता है वो टू से बड़ा हुआ करता है। ओके, तो इसकी जो आपकी इसकी वैल्यू हमेशा जो होती है टू से बड़ी हुआ करती है, ठीक है ना। X plus one by x की जो वैल्यू हुआ करती है वो हमेशा क्या होती है, टू से बड़ा हुआ करती है, ठीक है। तो कैसे होती है इसको भी आप देख सकते हैं कि x plus one by x की वैल्यू टू से हमेशा बड़ी क्यों होती है, क्योंकि आपने पढ़ रखी है property A M is always greater than और इक्वल टू जी एम, ठीक है ना। ए एम जो होता है हमेशा जी एम से बड़ा हुआ करता है, ठीक है। तो वहां से ये प्रॉपर्टी जो होती है आया करती है कि x plus one by x जो होता है हमेशा टू से बड़ा होता है। इसको हम डिराइव भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास में दो नंबर है, एक है x और एक है वन बाई एक्स। तो यदि मैं इनका ए एम ले लूँ अर्थमेटिक मीन, तो x plus one by x upon two बनेगा, and this is greater than और equal to G M. G M इसका कितना बनेगा, x into one by x, ये कैंसिल हो गया देखिए। तो x plus one by x की वैल्यू हमेशा क्या होगी, टू से बड़ी होगी। मतलब यदि आपसे पूछा जाए कि मिनिमम वैल्यू ऑफ, सॉरी, इसकी minimum value of x plus one by x की value, minimum value of x plus one by x जो कितनी होगी, वो आपकी वैल्यू कितनी होगी, टू होगी, ठीक है ना, क्योंकि इसकी मिनिमम वैल्यू टू आ रही है। अब देखिए दूसरी चीज कि x plus one by x की जो वैल्यू होती है हमेशा माइनस टू से छोटी होती है। मतलब x plus one by x की वैल्यू जो होती है माइनस टू से क्या हुआ करती है, छोटी होती है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू टू है, ओके, और इसकी मैक्सिमम वैल्यू जो जाएगी वो कितनी जाएगी, माइनस टू, मतलब इससे बाकी इसके पीछे ही वैल्यूज़ आपकी जाएंगी। यदि इसको ग्राफ में आप प्लॉट करें, किस चीज़ को प्लॉट करें आप, x plus one by x को, तो अगर आप x plus one by x को ग्राफ में प्लॉट करते हैं तो इसकी वैल्यू जो हमेशा होती है टू से बड़ी हुआ करती है। ओके, यस, तो इसकी वैल्यू हमेशा टू से बड़ी हुआ करती है और इसकी वैल्यू जो होती है माइनस टू से क्या होती है, छोटी हुआ करती है, माइनस टू से छोटी हुआ करती है। यस, ओके, तो ये ग्राफ आप बना लीजिए। तो यदि मैं इस ग्राफ के अकॉर्डिंगली बोलूँ, अगर मैं बोलूँ आपसे कि मिनिमम वैल्यू बोलूँ मैं x plus one by x की मिनिमम वैल्यू बोली क्या होगी, टू होगी। और अगर मैं आपसे बोलूँ कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, क्योंकि देखिए माइनस इन्फिनिटी की तरफ पीछे की तरफ जा रहा है, तो इसकी यदि मैक्सिमम वैल्यू मैं x plus one by x की बोलूँ तो देखिए इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसकी जो वैल्यू होगी कितनी होगी, माइनस का टू होगी। तो ये दो वैल्यूज को आप याद रखिए, ठीक है ना। अब चलिए इस पर बेस हम एक क्वेश्चन कर लेते हैं, इस पर बेस हम क्वेश्चन कर लेते हैं। जैसे क्वेश्चन मान लीजिए कि आपसे बोला गया कि x plus one by x के रूप का क्वेश्चन बोला गया, तो this is always greater than और इक्वल टू टू, मतलब इसकी यदि बोली जाए कि इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी तो इसकी मिनिमम वैल्यू टू मिलेगी। अब इसी कंसेप्ट पर क्वेश्चन देखिए, अगर आपसे बोला जाए कि sine x plus cosec x की मिनिमम वैल्यू बताइए, sine x plus cosec x की कौन सी वैल्यू बतानी है, मिनिमम वैल्यू। तो देखिए एनालाइज करिए फंक्शन को, ये जो फंक्शन लिखा है साइन एक्स तो साइन एक्स है, और ये क्या है, वन अपॉन साइन एक्स है। ओके, और साइन एक्स और वन अपॉन साइन एक्स जो दिखाई दे रहा है वो किस फॉर्म का है, x plus one upon x है, हमेशा टू से बड़ा होता है, टू के इक्वल है, टू से बड़ा होता है, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू बनेगी वो क्या बनेगी, टू बनेगी। ओके, इसकी जो मिनिमम वैल्यू बनेगी वो क्या बनेगी, टू बनेगी। बोलिए क्लियर हो गया ना। और टू से बड़ी वैल्यू इसकी आ सकती है, आप चेक भी कर सकते हैं। जैसे अगर आप पर्टिकुलरली थर्टी डिग्री ले लें तो थर्टी डिग्री पर जो है आपके पास जो है sine x plus cos x की वैल्यू आप निकाल लीजिए। चलिए थर्टी डिग्री पर देख लीजिए, हमारे पास जो फंक्शन है वो क्या है, sine x plus cosec x है। हम x equal to thirty degree पर वेरीफाई करना चाहते हैं तो साइन थर्टी कितना हो गया, वन बाई टू, और कॉसेक थर्टी कितना हो गया, टू, तो two plus one by two कितना हो गया, फाइव बाई टू। इसलिए मैं कहता हूँ कि x plus one by x की जो मिनिमम वैल्यू निकलेगी वो कहाँ से निकलेगी, आपके पास में, आपके पास में वो टू निकलेगी, ठीक है ना। चलिए अगला एक और एग्जांपल लेते हैं। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि sine square x plus cosec square x, ठीक है ना, तो sine square x plus cosec square x, तो फिर से अगेन मैं बोलूँगा इसकी वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, टू से बड़ी होगी, उसकी वैल्यू टू से बड़ी होगी। तो इसकी मिनिमम जो वैल्यू निकलेगी वो कितनी निकल जाएगी आपकी, मिनिमम वैल्यू इसकी टू निकल के आ जाएगी, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे। चलिए अगला PYQ लिखिए, लिखिए क्वेश्चन है the minimum value The minimum value of sine square 130 degree plus cosec square 130 degree, ठीक है ना। तो साइन स्क्वायर 130 और कॉसेक स्क्वायर 130 की मिनिमम वैल्यू आपको निकालनी है। देखिए फिर से यहाँ पर यदि देखा जाए तो ये क्या है, साइन स्क्वायर 130 डिग्री है, okay, plus cosec square 130 degree मतलब कि one upon sine square 130 degree, फिर से ये बन चुका है। ओके, तो यदि आप इसको x लेते हो तो ये x plus one upon x की स्ट्रक्चर बन चुकी है, that is always greater than और इक्वल टू टू। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू निकलेगी, इसकी जो मिनिमम वैल्यू निकलेगी वो हमेशा क्या निकलेगी, टू निकलेगी, क्योंकि अभी मैंने आपको पूरा मेथड इसका बताया था कि जो वैल्यू निकला करती है हमेशा x plus one upon x की वैल्यू जो होती है टू से ज़्यादा होती है, तो ये बनती है इसकी मिनिमम वैल्यू। अब चलिए दूसरा इसी में कंसेप्ट में क्वेश्चन दे देता हूँ कि अगर आपसे मैक्सिमम वैल्यू पूछ लेते इसी की, किसकी, sine square one thirty plus cosec square one thirty की आपसे मैक्सिमम वैल्यू पूछ लेते कि इसकी भाई साहब आपको बताइए मैक्सिमम वैल्यू क्या है। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि जो अग-, अगर आपके पास x plus one upon x का फंक्शन हो तो x plus one upon x का फंक्शन टू से अधिक वैल्यू देता था और यहाँ पर किससे देता था, माइनस टू से लेके कम की वैल्यू देता था। बट अब प्रॉब्लम समझिए, प्रॉब्लम ये है कि ये जो नंबर है अब आपके पास किसमें है, स्क्वायर में है। किसमें है, स्क्वायर में है। ओके, तो स्क्वायर तो कभी निगेटिव इनपुट दे ही नहीं सकता है, तो इसको खसक करके कहाँ जाना पड़ेगा, इसको जो ये आपके पास में माइनस टू जा रहा था, अब माइनस टू नहीं रहेगा, माइनस टू जो है पीछे की तरफ शिफ्ट कर जाएगा और माइनस टू जो है कहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, जीरो पे। ओके, तो यदि अब देखा जाए तो x square plus one upon x जो होता है वो हमेशा टू से बड़ा या बराबर होता है, सॉरी स्क्वायर कर लीजिएगा। और दूसरी बात कि यदि हम छोटे की बात करें तो x square plus one upon x square जो होता है वो जीरो से, सॉरी, तो माइनस टू से हम क्या कह रहे थे कि इसकी वैल्यू जो है माइनस टू से पीछे की तरफ चला करती रही है। ओके, और इसकी जो मिनिमम वैल्यू सेट होगी वो निगेटिव तो जा नहीं सकती ना, तो इसकी जो मिनिमम मतलब इसकी जो वैल्यू सेट होगी वो कितनी सेट होगी, कम से कम इधर पे इस साइड पे, तो वो क्या हो जाएगी, जीरो सेट हो जाएगी। ओके, यस, तो यदि आपसे इसकी आ, क्या कहना चाहिए कि इस साइड वाली वैल्यू यदि आपसे पूछी जाए तो माइनस टू से कम इसकी वैल्यू जा रही थी, बट अब निगेटिव वे वैल्यू नहीं जा सकती है। डन। ओके, तो इस केस में यदि मैं बोलूँ कि x square plus one upon x square की जो मिनिमम वैल्यू है वो क्या हो चुकी है, वो जीरो हो चुकी है। Okay, x square plus one upon x square की जो मिनिमम वैल्यू है वो क्या हो चुकी है, जीरो हो चुकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए देखिए तो इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन करते हैं। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास में दे रहा हूँ मैं कि आपको मिनिमम वैल्यू निकालनी है। किसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है आपको? आपको मिनिमम वैल्यू निकालनी है cos square x plus sec square x की। यदि इसको देखा जाए तो कॉस स्क्वायर एक्स प्लस ये है one upon cos square x और ये हमेशा दो से इक्वल या ग्रेटर देन हुआ करता है। तो इसकी अगेन मिनिमम वैल्यू इसकी क्या सेट हो चुकी है, इसकी मिनिमम वैल्यू क्या है, टू सेट हो चुकी है। चलिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपको निकालना है, मिनिमम वैल्यू निकालनी है आपको, मिनिमम वैल्यू निकालनी है five tan square theta, five tan square theta plus five cot square theta. थोड़ा सा लॉजिक इसमें एक्सटेंड कर दिया गया इस क्वेश्चन में। तो यदि आप फाइव कॉमन ले लेते हैं तो tan square theta plus cot square theta हो जाएगा। और ये जो अंदर जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ये हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू क्या होता है, टू होता है। तो फाइव इंटू टू क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू टेन। तो जो इसकी मिनिमम वैल्यू सेट होगी इस एक्सप्रेशन की, कहाँ पर सेट होगी, टेन पर इसकी वैल्यू सेट हो जाएगी। तो करेक्ट आंसर इसका कितना बनेगा, टेन बनेगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, the maximum and minimum value of sine square theta into cos square theta is. आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, one by four zero, minus one by four, one by four zero, one by four zero zero. तो maximum value sine square theta और कॉस स्क्वायर थीटा की पूछी गई, तो कैसे करेंगे देखिए, यहाँ पर आपके पास जो फंक्शन दिया गया है that is equal to sine square theta into cos square theta. मैं फोर का मल्टीप्लाई ऊपर और फोर का डिवाइड नीचे कर दिया। ऐसा करने से मेरे पास क्या बन गया, ये two sine theta into cos theta का होल स्क्वायर, और हमारे पास ये नीचे आ चुका है अपॉन में फोर, तो ये बच गया मेरे पास साइन टू थीटा का whole square divide by four. अब हम जानते हैं कि जो साइन टू थीटा होता है वो मिनिमम माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में लाई करता है। ओके, साइन टू थीटा जो होता है माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में, तो साइन टू थीटा का जो स्क्वायर होगा वो कहाँ से लेके जीरो से लेके वन के बीच में लाई करेगा। ओके, और अब हमको क्या चाहिए, साइन टू थीटा का स्क्वायर बाई फोर चाहिए, तो यहाँ पे फोर का डिवाइड कर दीजिए, तो आंसर कितना आ जाएगा, साइन टू थीटा का होल स्क्वायर बाई फोर जो है वो बिलोंग्स कर रहा है जीरो से लेके वन बाई फोर। तो इसका करेक्ट आंसर कितना होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा अपने पास में close interval zero to one by four will be the correct answer. Okay, question क्या था, ये था मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू आपकी फाइंड करनी थी। तो मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, और मैक्सिमम वैल्यू इसकी कितनी हो जाएगी, वन बाई फोर। तो करेक्ट आंसर इसका बनेगा zero comma one by four. Okay done.
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जो एग्जाम में पूछा गया है वो कहा गया है the minimum value. Okay, minimum value किसकी पूछी गई है? मिनिमम वैल्यू आपसे पूछी गई है three cos x plus four sine x plus five. तो इसके लिए डायरेक्टली शॉर्ट ट्रिक से क्वेश्चन सॉल्व किया करिए। देखिए फाइव कांस्टेंट है, फाइव को आगे रख दीजिए और क्योंकि मिनिमम निकालना है तो माइनस लगा करके under root A square plus B square, ये इसका ट्रिक है। तो फाइव आपने लगा दिया है, माइनस साइन यूज होगा मिनिमम के लिए, A square plus B square, three का स्क्वायर नाइन, फोर का square sixteen, so five minus five equal to कितना आ गया, ज़ीरो। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आपके पास में आ रही है कितनी आ रही है, ज़ीरो इसकी मिनिमम वैल्यू आपको मिलेगी। क्या क्वेश्चन था, three cos x plus four sine x plus five की मिनिमम वैल्यू। अगर यहीं पर मैं एक्स्ट्रा कुछ जोड़ करके मैं आपसे कहूँ कि आपको मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो कैसे निकालोगे? फाइव है, पिछले बार मिनिमम के लिए क्या कर रहे थे, माइनस, मतलब मिनिमम कब चमकेगा, माइनस में, और प्लस कब चमकेगा, मैक्सिमम में। तो अंदर कितना हो जाएगा, वही थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो मैक्सिमम वैल्यू पाँच और ये भी पाँच, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या निकलेगी, टेन निकलेगी। इसी बात पर अगर मैं आपसे रेंज पूछ लूँ इस फंक्शन की, तो रेंज जो होगी क्या होगी, रेंज बिलोंग्स टू होगी, मिनिमम वैल्यू जीरो है और मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, टेन है, तो रेंज बनेगी जीरो से लेकर टेन। डन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन लिखिए। अगला PYQ है the value of x, the value of x for maximum, for maximum value, for maximum value of under root three cos x plus sine x. कह रहा है एक्स की वो वैल्यू बताओ जिस पर ये मैक्सिमम होगा। ओके, आपको इसको क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है। तो बेस्ट तरीका इसके लिए क्या करना है, आपको इसको आप एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव यानी अवकलज के अनुप्रयोग से करिए। तो क्या है समझ लीजिए, फंक्शन है आपके पास एफ एक्स इक्वल टू है अंडर रूट थ्री, इसको वाई ले लो, एफ एक्स मत लो, ईजी रहेगा वाई लेने से। तो y is equal to under root three cos x plus sine x है। ओके, आपके पास ऑप्शंस क्या दिए हैं, ऑप्शंस आपके पास दिए गए हैं, ए है थर्टी डिग्री, बी है आपके पास में फोर्टी फाइव डिग्री, सी है आपके पास में सिक्सटी डिग्री और डी है आपके पास में नाइन्टी डिग्री। चार ऑप्शंस दिए गए, आपको बताना है कि इसकी वैल्यू इस पर मैक्सिमम कब होगी। ओके, तो डी बाई डी एक्स कर दीजिए, तो d by d x equal to कितना हो गया, रूट थ्री, कॉस एक्स का कितना होता है माइनस का साइन एक्स और प्लस का कितना कॉस एक्स, ठीक है ना। आपको पता है कि मैक्सिमम और मिनिमम के लिए कंडीशन क्या करते हैं, डी बाई डी एक्स को हम किससे कंपेयर कराते हैं, जीरो से। तो मतलब कि ये जो फंक्शन हमारे पास आया है इसको हम जीरो से कंपेयर कराएंगे, मतलब minus root three sine x plus cos of x equal to कितना हो गया, जीरो से कंपेयर करा दिया, तो cos of x equal to minus का रूट थ्री sine x, ठीक है ना? Cos of x equal to, sorry minus plus हो जाएगा ना, हाँ, और यहाँ से one by root three is equal to कितना बन गया टेन एक्स, तो आंसर एक्स इक्वल टू कितने डिग्री, थर्टी डिग्री, क्योंकि एक ही ऑप्शन करेक्ट हो सकता है, दो ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकते हैं, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, थर्टी डिग्री होगा, क्योंकि चार ऑप्शंस दिए गए हैं। ओके, नन ऑफ these है नहीं जिससे कि हमको डबल डेरिवेटिव लगाने की ज़रूरत पड़े, तो लॉजिकली यदि हम आंसर देखेंगे यहाँ पे तो थर्टी डिग्री आंसर करेक्ट हो जाएगा, डबल डेरिवेटिव लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर एक बार नन ऑफ these दिया होता तो हम डबल डेरिवेटिव लगाने के प्रयास करते, बट फिलहाल हमको डबल डेरिवेटिव लगाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। हम्म, अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन कहा जा रहा है कि the value of sine theta plus cos theta will be greatest. तो मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ यहाँ पे, देखिए पी वाई क्यू है, क्या है अगला पी वाई क्यू? अगला पी वाई क्यू पूछा गया है कि the value of sine theta plus cos theta, okay, sine theta plus cos theta will be greatest, मतलब इसकी वैल्यू जो होगी सबसे ज़्यादा कब होगी, ओके, इसकी वैल्यू कब होगी सबसे ज़्यादा, तो बिल्कुल सेम मेथड आपको लगाना है उसी तरीके से जैसा अभी किया, और सॉल्व करने पर आपके पास कितना आएगा, theta is equal to forty five degree आपके पास में सॉल्व हो जाएगा। चलिए अगला कंसेप्ट देखिए, अगले कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए हम एक आपके लिए ट्रिक लेकर के आया हूँ। देखिए ट्रिक क्या कह रही है, अगर आपके पास कोई फंक्शन है f x equal to sine की पावर एन थीटा कॉस की पावर एन थीटा, और आपसे इसकी मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू आपसे पूछी गई है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर आप चेक कीजिए कि एन ऑड है कि इवन है। ऑड के लिए अलग रूल्स लगेंगे, इवन के लिए अलग रूल्स लगेंगे। अगर आपके पास एन ऑड है तो ऑड के लिए जो मैक्सिमम वैल्यू निकलेगी वो कितनी निकलेगी, one upon two to the power n निकलेगी, ओके। और मिनिमम वैल्यू कितना निकलेगा, minus one upon two to the power n. और अगर इवन है तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी निकलेगी, वही निकलेगी जो निकल रही थी वन अपॉन टू की पावर एन, बट इवन में थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, जो मिनिमम वैल्यू है वो कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। आइए इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन देख लेते हैं तो अच्छा लगेगा। क्वेश्चन है आपके पास में कि एफ एक्स इक्वल्स टू आपके पास में है sine x into cos x की आपको मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। तो क्योंकि ऑड है, देखिए यहाँ पर पावर जो है साइन एक्स की पावर वन है, यहाँ भी पावर वन है, ओके। तो कितना होता है रूल, रूल होता है one upon two to the power n, वो भी माइनस में। तो देखिए माइनस है, वन अपॉन टू की पावर एन कितना है, वन है, तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी, माइनस वन बाई टू, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी, प्लस का one upon two to the power n, that is equal to one upon two की पावर वन, तो प्लस पॉजिटिव वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई टू आ गई। क्लियर है? तो इसकी minimum value minus one by two और मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, प्लस का वन बाई टू। ठीक है, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, अभी अभी मैंने कराया भी था वो एग्जाम्पल।
क्या था अपने पास में क्वेश्चन? क्वेश्चन है कि one upon sorry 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 हाँ sine square x into cos square x. अब देखिए आपके पास में यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, टू है, टू है यानी कि क्या है, इवन है। तो यदि शॉर्ट ट्रिक की बात की जाए तो इवन के लिए जो मिनिमम वैल्यू सेट होती है क्या सेट होती है, जीरो सेट होती है। और यदि मैक्सिमम वैल्यू की बात की जाए तो one upon two to the power n, मतलब वन अपॉन टू की पावर टू यानी कितनी हो जाएगी मैक्सिमम वैल्यू, फोर हो जाएगी, वन बाई फोर। ओके, तो इसकी जो रेंज बनेगी वो क्या बनेगी, रेंज बनेगी मिनिमम टू मैक्सिमम यानी जीरो से लेके वन बाई फोर। इसको मैंने मेथड से भी कराया था, बड़ी शॉर्ट ट्रिक है, तो ये बहुत ही प्यारी शॉर्ट ट्रिक है, इससे आप अपनी स्पीड बढ़ा सकते हैं। ओके डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि the maximum value, the maximum value of the maximum value of sine of x plus pi by six plus cos of x plus pi by six. तो आपके पास ये फंक्शन दिया है sine of x plus pi by six और cos of x plus pi by six. Okay, in interval, in interval zero to pi by two, आपको जीरो से पाई बाई टू के इंटरवल में आपको बताना है is attended, attended eight, मतलब कि जो फंक्शन है अपनी मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पर इस चीज़ को रीच करता है, आपको ये बताना है। देखिए कैसे करेंगे, आप एक काम करिए, sine x plus pi by six को आप क्या मान लीजिए, कैपिटल एक्स मान लीजिए। तो ये जो फंक्शन है आपके पास में ये बन जाएगा sine capital X plus cos capital X. अब आपको पता है कि जो इसकी मैक्सिमम वैल्यू, थोड़ी देर पहले अपन ने क्वेश्चन किया है, इसकी मैक्सिमम वैल्यू कहाँ निकलती है, x equal to pi by four पर। ओके, तो यहाँ पर आपके पास में capital X equal to pi by four पर इसकी मैक्सिमम वैल्यू रीच होगी। तो कैपिटल एक्स कितना है, कैपिटल एक्स है small x plus pi by six equal to हो गया पाई बाई फोर। ओके, तो स्मॉल एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, pi by four minus pi by six. Pi by four कितना है पैंतालीस और पाई बाई सिक्स कितना है थर्टी, मतलब कितना आ गया फिफ्टीन डिग्री। कितना आ गया फिफ्टीन डिग्री। फिफ्टीन डिग्री कितना होता है भाई साहब, फिफ्टीन डिग्री होता है पाई बाई ट्वेल्व। मतलब जो मैक्सिमम वैल्यू अटेंड करेगा ये फंक्शन कहाँ पर अटेंड करेगा, पाई बाई ट्वेल्व पर अटेंड करेगा। देखिए ये क्वेश्चन मैंने क्यों बताया है, आमतौर पर ये बच्चा क्वेश्चन देख करके क्या करेगा, इसको डिफरेंशिएट करेगा या इसको खोल डालेगा, और जैसे ही उसने खोला उसका समय बर्बाद हो गया है ना, और केवल इसमें लॉजिक लगना है। तो आपके पास जितने भी क्वेश्चन इस तरीके के आएंगे आप उसमें लॉजिक यही लगाइए, क्योंकि साइन के अंदर इस तरीके का फंक्शन दिखा दिया है तो साइन की वैल्यू पाई बाई फोर पर मैक्सिमम हो रही थी, तो इस तरीके से इसको बहुत ही जल्दी तरीके से किया जा सकता है और आपका बहुत टाइम बचेगा और लॉजिकल भी ये मेथड है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
चलिए तो अगला PYQ है कि आपको निकालना है minimum value, minimum value of function. आपके पास एफ एक्स दिया है कितना, एफ एक्स दिया है आपके पास में five sine square theta plus four cos square theta. देखिए ऐसे क्वेश्चन को देखते ही आप इसका आंसर दे सकते हैं। यदि मैं इसमें आंसर देना चाहूँ, बोलूँ मिनिमम वैल्यू कितनी है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू है फोर, और यदि मैं बोलूँ इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, मैक्सिमम वैल्यू मतलब इसकी जो है अपने पास में क्या है, फाइव है। तो क्या ट्रिक लगती है इसमें, ट्रिक आप नोट कर लीजिए। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है एफ एक्स इक्वल टू, अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है f x equal to a cos square x plus b sine square x के रूप का अगर आपके पास कोई फलन दिया है, f x equal to a cos square x plus b sine square x के रूप का आपके पास फलन हुआ है, तो आपसे अगर मैक्सिमम वैल्यू बोली जाए तो मैक्सिमम वैल्यू मतलब होता है जो बड़ा हो, जो क्या हो, बड़ा हो, और मिनिमम वैल्यू मतलब सीधी सी बात बात होती है जो छोटा हो, जो छोटा हो। तो अभी ऊपर वाले जो क्वेश्चन में है देखिए बड़ा कौन सा था, पाँच था, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू आएगी पाँच और मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी इसकी, चार आएगी। ओके, याद रखिएगा। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू पाँच आएगी और मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी, चार आएगी, चार आएगी। ट्रिक क्या होती है, a cos square x plus b cos b sine square x की फॉर्मेट में मैक्सिमम क्या होता है, जो बड़ा होता है, और मिनिमम क्या होता है, जो छोटा होता है। तो आप ऐसा कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। जैसे आपने ले लिया, आपके पास में मान लीजिए फंक्शन मैंने दे दिया f x equals to two cos square x plus three sine square x, two cos square x plus three sine square x आपने क्वेश्चन दे दिया है। ओके, अब आपको क्या निकालना है, अब आपको निकालनी है इसकी मैक्सिमम वैल्यू। तो मैक्सिमम वैल्यू निकालने का तरीका क्या है, जो बड़ा कोफिशिएंट है कौन सा है, थ्री है, और मिनिमम वैल्यू निकालने का तरीका क्या है, जो छोटा कोफिशिएंट है वो क्या है, टू है। अब इसकी मेथड की बात कर लेते हैं। तो मेथड में कुछ नहीं रखा है। देखिए आपके पास में एफ एक्स इक्वल टू कितना है, two cos square x plus three sine square x को आप क्या लिख सकते हो, थ्री साइन स्क्वायर एक्स को अभी तो थ्री साइन स्क्वायर एक्स ही रहने दीजिए। अब देखिए इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद है ये two cos square x, three sine square x को मैं लिखूंगा sine square x plus two sine square x, ठीक है। अब देखिए टू कॉस स्क्वायर एक्स और टू साइन स्क्वायर एक्स कितना हो जाएगा, टू कॉमन लेके टू हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर एक्स। अब ध्यान से देखिए यदि इसकी मिनिमम वैल्यू देखोगे तो जीरो हो जाएगा, तो मतलब ये जो आपके पास एफ एक्स है मिनिमम वैल्यू क्या प्रोड्यूस करेगा, टू प्लस जीरो मतलब टू प्रोड्यूस करेगा मिनिमम वैल्यू, और two plus one maximum value क्या होगी, थ्री होगी। तो शॉर्ट ट्रिक मैंने डायरेक्टली बता दी कि जो बड़ा कोफिशिएंट होता है वो मैक्सिमम वैल्यू देता है और जो छोटा कोफिशिएंट होता है वो मिनिमम वैल्यू देता है। डायरेक्टली इनको देख करके ही लिख लीजिए, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। डन। चलिए देखिए अगला PYQ है, अगला PYQ नोट कीजिए। क्वेश्चन है minimum value, minimum value of nine, nine Tan square theta plus four cot square theta. ये आपको बताना है कि minimum value of nine tan square theta plus four cot square theta क्या होगा। देखिए सबसे पहले इसको यदि आप देखें तो हम इसको किससे करेंगे, इसको हम मेथड से करेंगे। तो मेथड से यदि मैं करूँ तो कैसे करूँगा, देखिए आप जानते हैं कि अर्थमेटिक मीन जो होता है हमेशा ज्योमेट्रिक मीन से बड़ा होता है, ठीक है ना। तो nine tan square theta plus four cot square theta whole divide by two greater than और इक्वल टू ज्योमेट्रिक मीन कितना है अपने पास में, nine tan square theta into four cot square theta, ये हो गया ज्योमेट्रिक मीन। तो nine tan square theta plus four cot square theta greater than two times, ये देखिए टेन से कॉट कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो टू थर्टी सिक्स का रूट कितना होता है, सिक्स होता है, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू कितना आ जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू आ जाएगी nine tan square theta plus four cot square theta की मिनिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व आ जाएगी। ये तो देख लिया आपने मेथड। अब देखते हैं इसकी शॉर्ट ट्रिक। ओके, इसकी आप क्या बना सकते हैं, शॉर्ट ट्रिक बना सकते हैं। अब देखिए इसकी शॉर्ट ट्रिक देखेंगे कि अगर आपके पास कोई भी एक्सप्रेशन इस रूप की दी गई हो, अगर आपके पास कोई फंक्शन दिया गया हो f x equal to a, okay, f x equal to a tan square x plus b cot square x, ये आपके पास क्वेश्चन दिया गया हो और आपसे इसकी मिनिमम वैल्यू पूछी गई है, तो याद कर लीजिए इसकी मिनिमम वैल्यू होती है two under root a b, two under root a b इसकी मिनिमम वैल्यू हो जाएगी। इतना तो सही है। एक और मैं इसकी शॉर्ट ट्रिक यदि लिखना चाहूँ तो लिख सकता हूँ कि अगर आपके पास में कोई फंक्शन है, फंक्शन आपके पास में है ए एक्स स्क्वायर, क्या है ए एक्स स्क्वायर और प्लस क्या है b upon x square, b upon x square, तो इसकी जो वैल्यू होती है हमेशा टू रूट ए बी से ज़्यादा होती है। मतलब a x square plus b upon x square की जो मिनिमम वैल्यू होती है, आप लिख सकते हैं कि minimum value of a x square plus b upon x square is always is है ना, इसकी मिनिमम वैल्यू हमेशा is always greater than a x square plus b upon x square जो होता है हमेशा two under root a b से बड़ा होता है। तो यदि इसकी आप मिनिमम वैल्यू बोलोगे तो कितनी हो जाएगी, two under root a b. तो ये भी अपने आप में एक बहुत ज़बरदस्त शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्ट रिजल्ट है, शॉर्ट ट्रिक का काम करेगा। Okay, thank you.